Hello my dear student, मैं हूं रोमेश मणि त्रिपाठी। तो आज हम बात करने वाले हैं बेटा DARZEN PROCESS के बारे में। तो होता क्या है ये DARZEN PROCESS? किसी भी अल्कोहल की रिएक्शन अगर आप SOCl2 के साथ करा रहे हो, SOCl2 का नाम क्या होता है बेटा? थायोनिल क्लोराइड। क्या होता है बेटा? थायोनिल क्लोराइड का फॉर्मूला क्या होता है? SOCl2। तो प्रोडक्ट क्या बन जाता है बेटा? RCl बन जाता है, प्लस SO2 gas release हो जाती है, प्लस HCl बन जाता है। अब आप इस रिएक्शन में देखोगे कि इस OH की जगह क्या आ गया बेटा? Cl। कहीं ना कहीं इस OH की जगह क्या आ गया? Cl। अब ये Cl आया कहां से? ये आया थायोनिल क्लोराइड के क्लोरीन से। क्लियर बेटा? तो इस OH को सब्स्टिट्यूट कर दिया किससे? Cl से। क्लियर? अब ये RCl बन गया। इसी RCl को आप जानते हो एल्काइल क्लोराइड, एल्काइल क्लोराइड बोलते हो, या इसी को आप क्लोरोएल्केन भी बोलते हो, या आप इसको क्लोरोएल्केन भी बोलते हो। क्या बोलते हो बेटा? क्लोरो, क्लोरो एल्केन भी बोलते हो। क्लियर? तो कहीं ना कहीं RCl बन रहा है। अब मिक्सचर में SO2 gas भी रिलीज हो गई, HCl भी रिलीज हो गई, तो हमारा क्या बचा? RCl बचा रह गया। तो कहीं ना कहीं RCl का अच्छा परसेंटेज यहां पे फॉर्म हो जाता है। तो हम कह सकते हैं DARZEN PROCESS एक अच्छा मेथड है किसका फॉर्मेशन, किसके फॉर्मेशन के लिए बेटा? RCl के बनाने के लिए एक DARZEN PROCESS एक अच्छा मेथड हो सकता है। तो पहले हम प्रोडक्ट बनाना सीखेंगे, फिर उसके बाद हम इसके कंप्लीट मैकेनिज्म के बारे में बताएंगे आपको। तो पहले मैं आपको क्वेश्चन करा के प्रोडक्ट बनाने के बारे में बताता हूं। जैसे आपके सामने एक क्वेश्चन है, आपको दे दिया C S three C H two O H. Clear बेटा? इसका नाम क्या होता है? दो कार्बन है तो इसका नाम क्या हो जाएगा बेटा? एथाइल एल्कोहल। क्या हो जाएगा बेटा? Ethyl alcohol. इसकी रिएक्शन उसने करा दिया SOCl2 के साथ। किसके साथ? SOCl2। तो आपको क्या करना है? सिंपल सा, इस OH को किससे रिप्लेस कर देना बेटा? इस OH को इस Cl से रिप्लेस कर दो, प्लस SO2 gas release हो गई, प्लस HCl भी रिलीज हो गया। तो इसका नाम क्या हो जाएगा बेटा? दो कार्बन तो एथाइल क्लोराइड। क्या नाम हो जाएगा बेटा? Ethyl chloride. Clear? तो आपको ऐसे भी दे सकता है कन्वर्जन में, एथाइल एल्कोहल से एथाइल क्लोराइड बनाइए, तो आपको क्या लगाना है? ये रे-, रिएजेंट आपको लगा देना, SOCl2 आपको रिएजेंट लगा देना। Convert ethyl chloride to ethyl chloride, ethyl alcohol to ethyl chloride, तो आप क्या करोगे? SOCl2 आप एज ए रिएजेंट यूज कर लोगे। क्लियर बेटा? दूसरा प्रॉब्लम करते हैं। देखो आपके सामने ये प्रॉब्लम दे दिया, आपको प्रोडक्ट बनाना है, तो क्या करोगे? इस OH को क्या करोगे? इस Cl से रिप्लेस कर दोगे, प्लस SO2 gas release होगी, प्लस HCl release हो गया। क्लियर बेटा? अच्छा तीसरी प्रॉब्लम करते हैं।
इसकी रिएक्शन अगर आपने SOCl2 के साथ करा दिया तो प्रोडक्ट क्या बनेगा बेटा? क्या करोगे, इस OH को किससे रिप्लेस कर दोगे, इस OH को किससे रिप्लेस कर दोगे, Cl से। और साथ में क्या बन जाएगा बेटा, साथ में SO2 gas release हो जाएगी और प्लस HCl भी बनेगा। क्लियर बेटा? तो आपको प्रोडक्ट बनाना आ गया। आपको करना क्या है कि जहां पे भी आप OH देखो, अगर SOCl2 दिख गया तो क्या करोगे, उस OH को रिप्लेस कर दोगे इस Cl से। तो कहीं ना कहीं ये अच्छा मेथड माना जाता है अल्कोहल से एल्काइल क्लोराइड बनाने का। ये आप नोट डाउन कर लीजिए। फिर हम इसके कि ये DARZEN PROCESS किस मैकेनिज्म को फॉलो करता है, क्या इसमें इन्वर्जन पॉसिबल है या नहीं है, इन सब के बारे में अभी डिस्कस करते हैं। क्लियर बेटा? तो बात करते हैं बेटा इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में और मैकेनिज्म के बारे में। तो पहले मैं बता दूं कि DARZEN PROCESS में कौन सा मैकेनिज्म इन्वॉल्व होता है। तो एस एन आई होता है। क्या होता है बेटा? S N I. S N I का मतलब होता है सब्सटीट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक इंटरनल, मतलब एस मतलब सब्सटीट्यूशन, एन मतलब न्यूक्लियोफिलिक, आई का मतलब इंटरनल। ये मैकेनिज्म इस DARZEN PROCESS में होता है। क्लियर? दूसरी चीज क्या है, रिटेंशन इन कॉन्फ़िगरेशन। इसका मतलब क्या होता है कि जो ग्रुप देखिएगा, जैसे ये ग्रुप यहां लगा हुआ है, ये ग्रुप जिस डायरेक्शन में लगा हुआ है उसी डायरेक्शन में ये दूसरा ग्रुप इसको क्या करेगा, सब्स्टिट्यूट कर देगा। क्लियर बेटा? रिटेंशन का मतलब समझ में आ गया कि उसके कोई भी, उसके कॉन्फ़िगरेशन में कोई चेंज नहीं होगा, मतलब जिस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में जो ग्रुप लगा होगा उसी डायरेक्शन में वो ग्रुप आके दूसरा ग्रुप लग जाएगा। इसको बोलते हो रिटेंशन इन कॉन्फ़िगरेशन। क्लियर बेटा? तो अब हम बात करते हैं प्रॉब्लम को लेके, फिर इसके मैकेनिज्म को भी डिस्कस करते हैं। देखिए जैसे आपके सामने कोई है एग्जाम्पल, आपके सामने ये प्रॉब्लम है। अब इसकी रिएक्शन आपने थायोनिल क्लोराइड SOCl2 के साथ करा दिया। अब आप सबको पता है प्रोडक्ट क्या बनना है। यस क्लियर, क्या बनना है, OH यहां से रिप्लेस होगा और Cl क्या होगा, जाके सब्स्टिट्यूट हो जाएगा। तो क्या होगा, H C C H three C H three और Cl ये जुड़ गया। देखो इस, इधर, इस डायरेक्शन में OH लगा था तो इसी डायरेक्शन में क्या हुआ, Cl लगा, मतलब इसके कॉन्फ़िगरेशन में कोई चेंज नहीं हुआ। इसी को बोलते हो रिटेंशन इन कॉन्फ़िगरेशन बोलते हो। क्लियर बेटा? अब हम इसके मैकेनिज्म के बारे में बात करते हैं। क्या बात करते हैं बेटा? मैकेनिज्म के बारे में। तो एक चीज आप ध्यान रखो मैकेनिज्म के बारे में कि नए बॉन्ड बनाने के लिए पुराना बॉन्ड तोड़ना पड़ेगा। ये आप बिल्कुल याद कर लो स्लोगन की तरह, नए बॉन्ड बनाने के लिए पुराना बॉन्ड तोड़ना पड़ेगा। तो हम इसके मैकेनिज्म के बारे में डिस्कस करते हैं। देखिए क्या है कि आपके सामने ये आपका मॉलिक्यूल है, कोई भी अल्कोहल है, ये आपका एल्कोहल है बेटा, क्लियर। अब आपको पता है कि इस OH पे दो लोन पेयर होता है, क्लियर, ये लोन पेयर होता है। अच्छा, SOCl2 है, SOCl2 का स्ट्रक्चर आपको पता है क्या होता है? आपका SOCl2 का स्ट्रक्चर बेटा ये होता है, SOCl2 का स्ट्रक्चर ये होता है, क्लियर बेटा। SOCl2 का स्ट्रक्चर, SOCl2 ये मैंने बना दी, SOCl2 का स्ट्रक्चर ये होता है, क्लियर। अब आपको देखना है कि दो सल्फर से क्लोरीन, क्लोरीन और ऑक्सीजन जुड़ा, अब तीनों मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट हैं, क्लियर। तो यहां पे सल्फर पे पॉजिटिव चार्ज बढ़ जाएगा, सल्फर पे क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज बढ़ जाएगा, क्योंकि ये सब अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींचेंगे, ये सब अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींचेंगे, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव की वजह से ये सब क्या करेंगे बेटा, अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन को खींचेंगे। तो यहाँ पे कौन सा चार्ज, पार्शियल चार्ज डेवलप होगा, पॉजिटिव चार्ज। अब ये क्या करेगा, ये ऑक्सीजन का जो लोन पेयर है ये, ये क्या करेगा, इसकी तरफ अप्रोच करेगा और बॉन्ड का फॉर्मेशन करने, करने की कोशिश करेगा, क्लियर बेटा, क्योंकि उसके पास लोन पेयर है, लोन पेयर में लोन पेयर क्या करेगा, पॉजिटिव, पॉजिटिव की तरफ क्या होगा, अट्रैक्ट होगा, क्लियर। तो फर्स्ट स्टेप में क्या हुआ आपको समझ में आ गया कि ये ऑक्सीजन का लोन पेयर इस सल्फर से क्या कर रहा है, अप्रोच कर रहा है, अपना लोन पेयर दे के बॉन्ड बनाने के लिए अप्रोच कर रहा है, क्लियर बेटा। तो ध्यान से सुनिएगा, जब ये अप्रोच करेगा तो नया बॉन्ड बना रहा है, तो पुराना बॉन्ड क्या होगा बेटा, कोई ना कोई दूसरा बॉन्ड टूटेगा, क्लियर। और आप जानते हो भाई Cl एक अच्छा लिविंग ग्रुप भी होता है, तो ये क्लोरीन क्या करेगा बेटा, निकल जाएगा, माइग्रेट हो जाएगा, इन दोनों कोई, कोई भी क्लोरीन रिमूव हो जाएगा, तो यहाँ से क्लोरीन क्या हो जाएगा, माइग्रेट कर जाएगा। तो बनेगा क्या, ध्यान से सुनिएगा, बनेगा क्या आपके पास, देखिएगा, ये आपका H, ये हो गया C, ये हो गया CH3, ये हो गया CH3, ये हो गया O, O ने लोन पेयर दिया बेटा, O ने क्या किया, लोन पेयर दिया, तो इस पर कौन सा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, क्लियर। और ये आ, ये ऑक्सीजन इसके साथ बॉन्ड बना लिया, तो ये सल, ऑक्सीजन सल्फर के साथ बॉन्ड बना लिया, double bond O as it is रहेगा, और क्लोरीन ये आपका लगा है, एक क्लोरीन तो बाहर चला गया, ठीक, यहाँ से Cl minus बाहर हुआ, क्लियर बेटा, यहाँ से Cl minus क्या होगा, निकल गया। अब ध्यान से सुनिएगा, अब इस ऑक्सीजन पे आ गया पॉजिटिवली चार्ज, कोई भी स्पीसीज अपने ऊपर चार्ज कैरी करना पसंद नहीं करेगा क्योंकि वो हाईली अनस्टेबल हो जाता है, और वैसे भी ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, तो कभी भी अपने ऊपर पॉजिटिव चार्ज रखना पसंद नहीं करेगा। तो क्या होगा कि ये बॉन्ड को तोड़ेगा, ये क्या होगा, ये सोचेगा कि इस पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन से इस बॉन्ड में जो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो अपनी तरफ शिफ्ट कर ले, क्लियर। तो इसकी हेल्प कौन करेगा, Cl minus. Cl minus आएगा जो यहां से निकला, वो Cl minus क्या करेगा बेटा, इस H को अपनी तरफ ले लेगा, और क्या किसका फॉर्मेशन कर लेगा, HCl का। जब ये H लेके जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ ले लेगा, और ले लेगा तो ये पॉजिटिव नेगेटिव क्या हो जाएगा, न्यूट्रल हो जाएगा, क्लियर बेटा। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या हुआ आपका, देखिएगा, नेक्स्ट स्टेप में आपका हुआ कि HCl आपका निकल गया यहां से, और आपका बना क्या, ध्यान से देखिएगा, H C C S three C S three O S double bond O C L. इतनी चीज समझ में आ गई बेटा। अब ध्यान से देखिएगा, अब यहां पे क्या होगा, अब देखिएगा कार्बन और ऑक्सीजन में मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन, ये क्या करेगा, बॉन्ड अपनी तरफ धीरे धीरे शिफ्ट करेगा, तो इस पर धीरे धीरे पार्शियल नेगेटिव चार्ज आएगा। ये अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन शिफ्ट करेगा तो इस पर धीरे धीरे पार्शियल नेगेटिव चार्ज आएगा, इस पर क्या आ जाएगा बेटा, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आएगा। अब क्लोरीन, एक क्लोरीन के पास क्या होता है, इलेक्ट्रॉन होता है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता ही होता है, तो ये क्या करेगा, क्लोरीन इंटरनल अटैक कर देगा इस कार्बन पे, इस कार्बन पे क्या करेगा, इंटरनल अटैक कर देगा, और ये पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा, इधर शिफ्ट हो जाएगा। क्लियर बेटा, क्या किया इसने, क्लोरीन ने क्या किया, इसी मॉलिक्यूल के अंदर ही तो क्लोरीन था, क्लोरीन ने क्या किया, इंटरनल अटैक कर दिया, और इस पूरे नेगेटिव, ये चार, ये जो प-, अ, सिंगल बॉन्ड था इसमें पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन था, ये क्या हो गया, ये शिफ्ट होकर इधर आ गया। क्लियर। तो अब नया प्रोडक्ट क्या बना, ध्यान सुनिएगा, अब जो नया प्रोडक्ट बना बेटा वो ये बना आपका, ये आपका बना, ये आप ये माइग्रेट करके चला गया, तो जब ये माइग्रेट करके जाएगा तो ये डबल बॉन्ड हो जाएगा, तो एस ओ टू और ये तो क्लोरीन इसके साथ जुड़ ही चुका, तो ये क्लोरीन बन गया आपका, प्लस क्या हो गया, S O two gas release हो गई। तो देखो यही प्रोडक्ट बना कि नहीं बना, मतलब जिस, अब देखो आप रिटेंशन इन कॉन्फ़िगरेशन हो गया कि नहीं हो गया, देखो आप रिएक्टेंट साइड में ओ एच इधर साइड में था तो इधर साइड में ही सी एल लगा। क्लियर बेटा। और अब इसको सब्सटीट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक इंटरनल क्यों बोला, क्यों, क्योंकि ये क्या हो रहा है, न्यूक्लियोफाइल इंटरनल ही कार्बन पे, इंटरनली ही कार्बन पे अटैक कर रहा है, तो इसको क्या बोलोगे आप, nucleo-, substitution nucleophilic internal. Clear बेटा, पूरी मैकेनिज्म समझ में आ गई, ठीक है, ओके। तो हम कुछ प्रॉब्लम और करेंगे, आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। देखिए तो अब ये प्रॉब्लम आप, आपको, आपके सामने थ्री प्रॉब्लम है, आपको इसको अटेम्प्ट करना है और प्रोडक्ट बताना है, ठीक है। तो आप देखो क्या है, ये आपको एल्कोहल दिख गया, ये आपने S O C L two देख लिया, तो क्या करना है, इस सी एल को इस ओ एच की जगह क्या करना, प्लेस कर देना है, और इसमें क्या करना, सेम साइड नहीं करना, क्योंकि इसमें क्या होता है, रिटेंशन इन कॉन्फ़िगरेशन होता है, एस एन आई मैकेनिज्म होता है। क्लियर बेटा। तो प्रोडक्ट क्या बनाओगे, देखो सिंपल सा प्रोडक्ट बन गया आपका, विद इन सेकेंड आपका प्रोडक्ट बन रहा है। देखिए आपने सी एल लगा दिया प्लस एस ओ टू release हो जाएगी प्लस एस सी एल, ठीक है बेटा। अब आपके सामने इतना बड़ा भारी भरकम सा मॉलिक्यूल लिया है, S O C L two के साथ रिएक्शन कर, कराना है, तो आपको क्या करना है, सिंपल सा इस ओ एच को रिप्लेस करना है, इस सी एल को प्लेस कर देना है, खत्म हुआ। अब आपको पता है सेम साइड से होगा, रिटेंशन इन कॉन्फ़िगरेशन होगा। क्लियर बेटा। देखिए आप ये C L plus S O two S C L, अब देखिए नेक्स्ट थर्ड प्रॉब्लम है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, ध्यान से सुनिएगा। देखिएगा ये जो हमने OH लगाया है ये एबव द प्लेन लगाया है, मतलब ये जो है ये वेज पोजीशन पे OH लगा हुआ है तो ये एबव द प्लेन है, ऐसे जैसे हमने ये किया हुआ, ठीक है, ये एबव द प्लेन है। क्लियर बेटा? तो आपको पता है कि जब इस OH को सब्सटीट्यूट करेगा ये Cl, तो ये Cl भी सेम प्लेन में ही जाके लगेगा, तो Cl भी ऐसे ही जाके लगेगा, इस OH को यहाँ से हटाएगा और ऐसे Cl ही जाके ऐसे ही लगेगा। क्लियर? क्योंकि इसके कॉन्फ़िगरेशन में कोई भी चेंज नहीं होगा। तो आपको क्या बनाना बेटा, ये बनाना, ठीक। तो आपने क्या प्लेस कर दिया, Cl। अब ये रिएक्शन है कि सेम मॉलिक्यूल लेना है, इसकी reaction SOCl2 thionyl chloride in the presence of pyridine, in the presence of क्या, पायरिडीन। क्लियर बेटा? तो अब यहां पे थोड़ा सा चेंज हो गया। अब यहां पे क्या हो जाएगा, इन्वर्जन इन कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा। कॉन्फ़िगरेशन मतलब जो हो जाएगा, कॉन्फ़िगरेशन बेटा चेंज हो जाएगा। पिरिडीन की प्रेजेंस में अगर करा दोगे SOCl2 की रिएक्शन, अगर इस एल्कोहल की रिएक्शन SOCl2 के साथ अगर आपने पिरिडीन ले लिया तो कहीं ना कहीं इसके कॉन्फ़िगरेशन में चेंज आ जाएगा और कॉन्फ़िगरेशन में क्या हो जाएगा, इन्वर्जन हो जाएगा। क्लियर बेटा? इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा। तो आपका प्रोडक्ट जो बनेगा वो ये बनेगा, क्योंकि आपको अभी मैंने बताया कि OH एबव द प्लेन लगा हुआ, तो अब इसके कॉन्फ़िगरेशन में चेंज हो जाएगा, तो क्या बन जाएगा, अब ये C, Cl क्या हो जाएगा, बिलो द प्लेन चला जाएगा, और आपने यहाँ पे क्या लगा दिया, Cl लगा दिया। क्लियर बेटा? मतलब ये बिलो द प्लेन लग गया। क्लियर? तो आपको क्या समझना है, बस आपको इतना ध्यान रखना है कि अगर SOCl2 के साथ पायरिडीन आ गया तो आपको उसका कॉन्फ़िगरेशन चेंज करना है। यहाँ पे क्या हो रहा है, इसका इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन हो गया। इसी को आप वर्ल्डन इन्वर्जन भी बोलते हो। क्या बोलते हो बेटा, वॉल्डन इन्वर्जन भी बोलते हो, वॉल्डन इन्वर्जन। क्लियर बेटा? वॉल्डन इन्वर्जन, इन्वर्जन। और ये किस मैकेनिज्म को फॉलो करता है, SN2 मैकेनिज्म को फॉलो करता है। अगर आपको ये देखना है कि कैसे ये कॉन्फ़िगरेशन चेंज हो गया तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर दीजिएगा, मैं इसकी एक सेपरेट मैकेनिज्म बना के बता दूंगा आपको, उसका सेपरेट वीडियो अपलोड कर दूंगा। क्लियर बेटा? तो आपको इतनी चीज़ें समझ में आ गई। कहीं पे भी आपको OH दिखे और अगर आपको SOCl2 दिख गया थायोनिल क्लोराइड, तो आपको क्या करना है, OH को हटाना और Cl को सब्स्टिट्यूट कर देना, OH को सब्स्टिट्यूट करके Cl को प्लेस कर देना है। लेकिन अगर SOCl2 के साथ पायरिडीन आ गया तो क्या करना है, OH जिस डायरेक्शन में लगा होगा उसके अपोजिट डायरेक्शन में आपको Cl को ऐड करना है। क्लियर? तो अगर चीज़ें आपको अच्छी लग रही हैं, पॉजिटिव लग रहा है, तो प्लीज़ आप इसको लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। God bless you, all the best.